किसान गजेंद्र की खुदकुशी मामले में एक और नया मोड़ आ गया है। गजेंद्र जयपुर के निवारू रोड इलाके में अपनी छोटी बहन रेखा कंवर के पास रहता था। घटना वाले दिन गजेंद्र तड़के तीन बजे अपनी बहन से डेढ़ लाख रुपए लेकर शॉपिंग करने की बात कहकर दिल्ली निकला था और दोपहर एक बजे जब गजेंद्र पेड़ पर चढ़ा हुआ था तब मोबाइल से उससे बातचीत की गई और उस समय गजेंद्र ने देर रात वापस लौटने की बात कही थी। वहीं रेखा कंवर ने कहा कि जिस गमछे से गजेंद्र लटका मिला वो भी उसका नहीं है। गजेंद्र अपना घर पर ही गमछा छोड़कर गया था। आइए आपको दिखाते हैं जिस घर में गजेंद्र रहता था वहां का जायजा लिया मेरे सहयोगी दिनेश डांगी।
राजस्थान के जिस किसान गजेंद्र ने दिल्ली में खुद को मौत के गले लगाया, वो राजधानी जयपुर के निवारू इलाके में रहते थे। इस वक्त हम उस मकान में मौजूद है। यह मकान उनकी छोटी बहन रेखा कंवर के हैं। अठारह बी लक्ष्मी नगर में जो है अमूमन Gajendra Singh यहीं रहते थे। 2008 में उनकी बहन और जीजा ने ये मकान खरीदा था और अब हम उस कमरे में जाएंगे जिस कमरे में जो Gajendra Singh है वो रहते थे, अपनी छोटी बहन के साथ रहते थे। साफे बांधने का उनको जो था एक उनका ये काम था और वो कॉन्ट्रैक्ट इस बात का लेते थे। ये वो कमरा है जहाँ पर फिलहाल उनकी जो छोटी बहन रेखा कंवर जी है वो मौजूद है और मैं अपने कैमरा पर्सन रामनिवास गुर्जर से दिखाने की कोशिश करूंगा। जो अलमारी आप सामने देख रहे हैं उनके अंदर जो साफे रखे हुए हैं, ये साफे बांधने का काम Gajendra Singh करते थे। और इसमें जो नई बात इनकी जो रेखा कंवर है उन्होंने ये बताई थी कि उन्नीस अप्रैल को तीन बजे वो यहीं से रवाना होकर जो है दिल्ली गए थे और उनका जो गमछे से जो खुदकुशी उन्होंने की, उनकी बहन का कहना है कि उनका गमछा मेरे पास मौजूद है। गमछा कहाँ से आया यह भी एक जांच की बात हो सकती है। और उनका यह भी कहना है कि Gajendra Singh को गमछा पहनने का कोई शौकीन नहीं था। जो गमछा उनके साथ था जिस दौरान जो दिखाया गया वो गमछा भी नहीं था। जो बैग है उसमें ये मौजूद है। रेखा जी से हम ज़्यादा बातचीत करते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि उन्नीस अप्रैल को कितने बजे वो आपके पास से यहाँ से गए थे।
तीन बजे। तीन बजे यहाँ से गए थे, रवाना हुए थे।
अच्छा, कुछ पैसे भी लेकर गए थे, क्या कह के गए थे?
मेरे से डेढ़ लाख रुपए लेके गए थे, या किसान फंडिंग वो कर दूंगा। शॉपिंग के लिए गए थे, जो भाणजी की शादी थी उसकी शॉपिंग के लिए।
अच्छा, उस गमछे से जो कह रहे हैं खुदकुशी लगाई, आखिर वो गमछा यहाँ छोड़ के गए हैं, क्या राज हो सकता है, क्या आरोप है आपके?
ये है कि वो गमछा इतना बड़ा, वो ऐसा रंग का गमछा रखते ही नहीं थे और ना उनको कोई शौक था गमछा रखने के लिए। वो तो वैसे एक सिर्फ साफा ही बांधते थे।
अच्छा, वो अंतिम रिश्तेदार थे, आपसे मिलके लास्ट बार गए थे, क्या कह के गए थे, कब लौटूंगा, उन पैसे से क्या करूंगा?
अंतिम बार क्यों मेरे से तो जब भी बात की है, जब वो पेड़ पे दिल्ली गए थे, पेड़ पे चढ़े हुए थे तब भी मेरे से बात की है, लेकिन मुझे ये पता ही नहीं है कि पेड़ से बात कर रहे हैं या नीचे से बात कर रहे
नहीं, दिल्ली दिल्ली गए थे उस दिन। अच्छा, एक बजे जब वो पेड़ पर थे तब क्या कहा था फ़ोन पर?
हैं। मैंने ही फ़ोन किया था कि भाई साहब कब आओगे, बोले कि मैं अनस शाम तक आपके पास पहुंच जाऊंगा। बस दो बात करके और बस बोले मैं ज़रूर बहन जी शाम तक पहुंच जाऊंगा। उनका सामान रखा हुआ था क्यों भात का, तो मैंने बोला कि मैं तो कल रवाना हो जाऊंगी और आप कब तक आओगे, मैं चाबी उनको नीचे भाभी जी को दे जाऊंगी। इतनी बात हुई थी बस।
अच्छा, काफ़ी जिंदा दिल शख्स थे, राजस्थानी फिल्मों में काम किया था, साफे बांधते थे, आपके भाई साहब काफ़ी थे, तो आपको क्या लगता है क्या?
ऐसा नहीं कर सकते हमारे भाई साहब, उनको किसी ने उकसा दिया या उनकी किसी की साजिश थी, वो ऐसा नहीं कर सकते। आज भी हमारा सबका यही कहना है।
तो रेखा जी का कहना है कि उस दौरान जब वो पेड़ पर चढ़े हुए थे तो दोपहर एक बजे उन्होंने उनको फ़ोन किया था, तो उन्होंने वादा किया था कि वो शाम को लौटेंगे और जो परिवार में शादी है उसमें पूरी जो रस्म रिवाज है वो निभाएंगे। उनकी छोटी छोटी बहन भी जो है वो चाहती है कि उनको इंसाफ मिले, एक साजिश के तहत उनके भाई को मारा गया है।
परिवार में कि उनकी भांजी की शादी।
कैमरा पर्सन रामनिवास गुजर के साथ Dinesh Dangi, first India news, Jaipur.